Hello everyone, welcome to my channel online GS by Diwakar. आप लोगों के लिए वेरी Very Good News आई है कि जीआईसी और जो आपका एलटी का भर्ती था, ठीक है, उसमें जो समकक्षता की अर्हता विवाद थी, ये पिछले दो से दो सालों से लगभग आपकी चल रही थी, दो तीन सालों से कि अब आ जाएगी भर्ती, अब आ जाएगी। फाइनली वो जो विवाद है वो आपका क्लियर हो चुका है और यूपीपीसीएस यानी कि यूपी सॉरी यूपीपीएससी के द्वारा जो है ये कंफर्म करने के बाद चयन प्रक्रिया चालू कर दी जाएगी, यानी कि जल्द ही आपका नोटिफिकेशन आने की पॉसिबिलिटी है। इसलिए आप लोग यहाँ पे लग जाइए। और इस पूरे वीडियो में हम लोग इन चर्चा इस बात पे भी करेंगे कि क्या सिलेबस है इसका, पेपर कैसे होता है, क्या जो है सैलरी वगैरह कैसी है, जॉब लोकेशन क्या रहती है, जॉब, ठीक है, जॉब प्रोफाइल कैसी है, इन सभी चीज़ों पे हम लोग बात करेंगे। यानी कि इस पूरे वीडियो में सारा का सारा डिटेल जीआईसी और एलटी से संबंधित समझ में आ जाएगा कि क्या योग्यता विवाद रहा है, योग्यता क्या मांगी जाती है इसके बारे में, ठीक है ना। तो जीआईसी यानी कि गवर्नमेंट इंटर कॉलेज, इसको <clears throat> इसका फुल फॉर्म होता है। जीआईसी और जीजीआईसी, ठीक है, दोनों के जो भर्तियां होती हैं, गर्ल्स गवर्नमेंट इंटर कॉलेज और जीआईसी गवर्नमेंट इंटर कॉलेज, इन दोनों भर्तियां, इसमें जो फॉर्म आता है, जब आप फॉर्म फिल करते हैं वहाँ पे जो मेल और फीमेल दोनों की अलग-अलग सीटें आती हैं, ठीक है ना। तो आप जिसमें भी फिल करना चाहेंगे वहाँ पे फॉर्म फिल कर सकते हैं। फीमेल जो है दोनों में फिल कर सकते हैं, लेकिन मेल केवल मेल में ही, यानी नॉर्मल में ही केवल वो कर सकता है। अब देखिए राजकीय इंटर कॉलेज में जो मेंशन किया गया है सहायक अध्यापक और प्रवक्ता भर्ती। सहायक अध्यापक कौन होते हैं? ये LT Teacher होते हैं, ठीक है। एक तरह से ये टीजीटी की तरह होते हैं, लेकिन टीजीटी जो यूपी में है ये एडेड कॉलेजों के लिए होता है, जबकि जो एलटी आपके हैं ये कहाँ के होते हैं? जीआईसी यानी कि गवर्नमेंट इंटर कॉलेज में जो आपका टीजीटी होते हैं, ठीक है, उनको एलटी यहाँ पे कहा जाता है या सहायक अध्यापक बोला गया। और जीआईसी जो पीजीटी होते हैं यानी कि प्रवक्ता वाला भर्ती की बात करी गई है। अब अर्हता से समकक्षता हटा दी गई है, उसमें कई पदों पे क्या था कि ये मेंशन कर दिया, अगर उसके समकक्ष आप अर्हता धारण करते हैं तो आप योग्य हैं, तो उसमें जो समकक्षता का ये मामला था उसको हटा दिया गया है। शिक्षा निदेशालय ने अर्हता विवाद को सुलझाते हुए स्वीकृति के लिए यूपीपीएससी को भेज दिया। स्वीकृति के बाद शिक्षक भर्ती शुरू हो जाएगी, ठीक है ना। कई बार ये विवाद हाई कोर्ट तक भी गया है। जो भर्ती आई थी 2021 में भर्ती आई थी, उसके बाद जो है नहीं आई थी, ठीक है। इसके बाद मामला ये था शासन का कि इसके बीच लंबित इस मामले को जो है लेकर कई दौर की बैठक भी हुई, ठीक है। तो फिलहाल आपका जो है यूपीपीएससी स्वीकृति देता है तो आपका जो है अधियाचन भेज दिया जाएगा स्वीकृति मिलने के बाद और कंफर्म हो जाएगी आपकी भर्ती, ठीक है। और साथ ही साथ इसमें ये समझिए कि आखिर ये पेपर कब तक होंगे या कब तक भर्ती की पॉसिबिलिटी है, कब तक आ सकती है ये भर्तियाँ। तो ये भर्तियाँ मान के चलिए कि आपका नवंबर, ठीक है, नवंबर के आसपास तक इसका शेड्यूल आ सकता है इन भर्तियों का, तो इसलिए आप रेडी रहिए पूरी तरह से, ठीक है ना। और सिलेबस की हम लोग बात करें कि पेपर इसमें कौन-कौन से होते हैं, तो इसमें आपका जीएस और सब्जेक्ट का, यानी कि अगर सब्जेक्ट में आपका ज्योग्राफी है तो आपका ज्योग्राफी का पेपर हो जाएगा, ठीक है। और इसमें जो पेपर का पैटर्न है उसमें प्री और मेंस ये दोनों होता है, ठीक है ना। ये हम बात कर रहे हैं GIC PGT की, ठीक। तो यहाँ पे जीएस जो होता है, जीएस आपका ये टोटल जो इसके नंबर होते हैं ये 40 प्रश्न का आपका जीएस होगा, 80 की ज्योग्राफी का होगा, ठीक है। टोटल 120 हो गए, ठीक है ना। इसके बाद देखिए क्या होता है, जो मेंस एग्ज़ाम आपका होगा वो आपका रिटन एग्ज़ाम होगा, जैसे H P S C P G T में हुआ हरियाणा में, वैसे ही आपका जीआईसी में जो मेंस एग्ज़ाम होगा वहाँ पे आपका ऐसे लिखने को आता है और आपके सब्जेक्ट से संबंधित रहेगा, ठीक है। यानी कि जो आपका सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन आंसर रहेंगे और डिटेल्ड वाले ये आंसर लिखने पड़ेंगे। तो ये हो गया पीजीटी का। इसमें ध्यान रखिएगा इंटरव्यू नहीं है। आगे देखिए एलटी की हम लोग बात करें, इसमें भी वही रहता है, 40 जीएस आता है। और एलटी यानी कि इसमें अगर आप यूजी में ग्रेजुएशन में सोशल साइंस की हम बात कर रहे हैं एसएसटी की, अगर आपका हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, पॉलिटी हो, इकोनॉमिक्स होता है, इनमें किन्हीं दो में अगर आपने यूजी कर रखा है तो आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। और यहाँ पे 40 आपके जीएस हो गए, प्लस जो है 80 आपका क्या होगा, ये दो सब्जेक्ट जो आप चूज करेंगे उन दो सब्जेक्ट से आप यहाँ पे कर सकते हैं, चाहे history geography, history polity, geography polity, जो आपने चूज करा वो आप इससे यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे हो गया प्री। पहले क्या होता था कि इसमें प्री मेंस नहीं होते थे, केवल एक आपका जो है होता था पेपर, लेकिन अभी ये प्री मेंस कर दिया गया है इस बार से, ठीक है ना, एलटी में। तो अभी तब से जब से ये आपका दो स्टेप पे हुआ है तब से कोई एग्ज़ाम अभी यहाँ पे कमीशन के द्वारा नहीं कराया गया है, ठीक है ना। तो ये पूरा डिटेल रहा है। इसके अलावा देखिए आप सभी के लिए यहाँ पे एक न्यू स्टार्ट बैच है, ठीक है, जो निश्चय बैच करके है, और ये आपका कम्प्लीटली जो है यूजीसी नेट दिसंबर पे फोकस रहेगा। साथ ही साथ जून 2025 की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा। एनसीईआरटी की एक लक्ष्य सीरीज चल रही है। अब देखिए जो जीआईसी में आपके प्रश्न पूछे जाएंगे मैक्सिमम एनसीईआरटी से पूछे जाते हैं, तो इस ये लक्ष्य सीरीज आपके लिए रामबाण साबित होगी। न केवल GIC, PGT, बल्कि नवोदय विद्यालय, केंद्रीय विद्यालय, बिहार पीजीटी, ठीक है, जो आगे आपकी टीआरई फोर की आएगी, उन सभी के लिए आपका ये पूरी सीरीज मोस्ट इम्पॉर्टेंट होने वाली है, ठीक है ना। तो ये आपका निश्चय बैच है जिसमें आपका कंप्लीट ज्योग्राफी और पेपर वन इसके साथ फ्री रहेगा। कंप्लीट सिलेबस कराए जाएंगे, रिकॉर्डेड और लाइव दोनों प्रकार के वीडियोज यहाँ पे प्रोवाइड कराए जाएंगे, ठीक है ना। और साथ ही साथ डाउट क्लियरिंग क्लासेस भी होंगी, हर एक टॉपिक पे पीडीएफ वीडियो और टेस्ट भी आपको उपलब्ध कराए जाएंगे। असिस्टेंट प्रोफेसर हरियाणा का भी बैच है और असिस्टेंट प्रोफेसर का एक प्रश्नों का मैराथन है या महासंग्राम जिसको आप कह सकते हैं कि इसमें 2000 प्रश्न टारगेट रखा गया, उससे ऊपर ही प्रश्न रहेंगे। सभी राज्यों के जो असिस्टेंट प्रोफेसर के पेपर हैं, साथ ही साथ नए प्रश्नों को भी इसमें शामिल किया जाएगा, ठीक है ना। तो टोटली आपके लिए यूज़फुल रहेगा। उसके लिए आपको करना क्या है, आप हमारे ऐप पे जाके, ठीक है, GS by Diwakar वहाँ पे सर्च कर लीजिए, कहाँ पे, प्ले स्टोर में जाके, ठीक है, एंड्रॉयड फ़ोन में अवेलेबल है ये, एप्पल पे नहीं है, ठीक है। GS by Diwakar करके आप सर्च कर लीजिए, आपको सारा कोर्स वहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपका अलग अलग कोर्सेज अवेलेबल हैं। टेस्ट सीरीज आपकी दो तरह, दो क्या तीन तरह से है आपका, जो है टॉपिक वाइज है, यूनिट वाइज है और फुल टेस्ट भी है। लाइव टेस्ट यहाँ पे अवेलेबल है आपका, लाइव और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी है, साथ ही साथ पीडीएफ के थ्रू भी टेस्ट यहाँ पे अवेलेबल है। टीजीटी पीजीटी के भी बैचेज अवेलेबल हैं। तो जो भी आपको लेना है आप जाके वहाँ पे चेक कर लीजिए। फ्री कंटेंट भी अवेलेबल है, आप कंटेंट को देखिए, आपको लगे कि ज्वाइन करना है तो वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं, या हमें इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं जहाँ आपको और डिटेल मिल जाएगा। फिलहाल के लिए इतना ही। Thanks for watching. मिलते हैं फिर इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए। हमें फॉलो करिए, ठीक है, शेयर करिए।